सुप्रसिद्ध अभिनेत्री माधुरी दीक्षित को सम्मान देते हुए भारत के चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव में उन्हें भारतीय सिनेमा में विशेष पहचान बनाने के लिए पुरस्कृत किया गया। असाधारण चार दशकों के शानदार करियर के साथ माधुरी दीक्षित ने भारतीय फ़िल्म उद्योग पर एक अमिट छाप छोड़ी है। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर, सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन और गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने आज पणजी, गोवा में आयोजित चौवनवे आईएफएफआई इफ्फी के उद्घाटन समारोह में पुरस्कार की घोषणा की। विविध किरदारों को जीवंत बनाने के लिए उनकी क्षमता ने पीढ़ियों से दर्शकों को मंत्रमुग्ध किया है। भारतीय सिनेमा में विशेष पहचान बनाने के लिए पुरस्कार माधुरी दीक्षित की असाधारण उपलब्धियों और भारतीय सिनेमा पर उनकी स्थायी प्रभाव का साक्षी है। पुरस्कार प्राप्त करने के अवसर पर माधुरी दीक्षित ने कहा कि इफ्फी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो फ़िल्मों को एक बेहतर मंच प्रदान करता है।
एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ ना कि सिर्फ इंडियन फिल्म्स, जो पैन इंडियन फिल्म्स हैं, हर लैंग्वेज की जो इंडिया में बनती है वो, जो इंटरनेशनल फिल्म्स बनती है वो भी यहाँ आती हैं। तो एक बहुत अच्छा माहौल यहाँ क्रिएट होता है of creativity and I think thanks to IFFI कि ये प्लेटफॉर्म उन्होंने बनाया है और आज मुझे यहाँ अवार्ड भी दिया है। इफ़ी एक इमोशन है अब।
क्या बात
लोग गोवा सिर्फ छुट्टियाँ मनाने आते थे, अब लोग गोवा इफ़ी देखने भी आते हैं।
वाह, क्या बात है।
सो, <laughs> और मैं चाहूँगी कि इफ़ी की जुबली बनाए इफ़ी।
उल्लेखनीय है कि 1980, 1990 और 2000 के दशक की शुरुआत में हिंदी फ़िल्मों की अभिनेत्री माधुरी दीक्षित को छह फिल्मफेयर पुरस्कार मिले और उन्होंने रिकॉर्ड 14 बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए नामांकित किया जा चुका है। माधुरी दीक्षित ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत अबोध से की और तेजाब से उन्हें व्यापक सार्वजनिक पहचान मिली। उन्हें 2014 में भारत में यूनिसेफ की सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया था।